मंदसौर कोतवाली थाना क्षेत्र के दशरथ नगर रेलवे ट्रैक के पास खून में लथपथ भिक्षावृत्ति करने वाली एक बुजुर्ग महिला की मिली लाश। मंदसौर कोतवाली थाना क्षेत्र के दशरथ नगर रेलवे ट्रैक के पास खून में लथपथ भिक्षावृत्ति करने वाले बुजुर्ग महिला की लाश मिलने से क्षेत्र में सनसनी फैल गई। कोतवाली थाना प्रभारी अमित सोनी ने मीडिया से चर्चा करते हुए तीन बजकर पैंतीस मिनट पर शुक्रवार को बताया कि सूचना मिली थी कि भिक्षावृत्ति करने वाली एक बुजुर्ग महिला की लाश पड़ी है। सूचना के बाद कोतवाली थाना प्रभारी सीएसपी सतनाम सिंह, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक गौतम सिंह सोलंकी और पुलिस अधीक्षक अनुराग सुजानिया मौके पर पहुँचे और हत्या की आशंका भी जताई जा रही है। नीमच से एफएसएल टीम भी मौके पर पहुँची है और जाँच पड़ताल कर रिपोर्ट तैयार की जा रही है। शरीर पर मृतक बुजुर्ग महिला के चोट के निशान भी नजर आ रहे हैं। पुलिस सभी पहलुओं पर जाँच कर रही है। आसपास के जो लोग इस तरह भिक्षावृत्ति करते हैं उन लोगों से भी पूछताछ की जाएगी और भिक्षावृत्ति करने वाली बुजुर्ग महिला की कैसे हत्या हुई है मामले में पुलिस गंभीरता से जाँच कर रही है। इससे पहले भी इसी क्षेत्र में पत्थर मारकर एक व्यक्ति को मौत के घाट उतारा गया था। क्षेत्र में आए दिन इस तरह की घटनाएँ होती रहती है क्योंकि पूरा खुला हुआ क्षेत्र है और यहाँ पर कई असामाजिक तत्वों व अन्य लोग यहीं पर रात में शराब का सेवन करते हैं।
आज सुबह एक सूचना मिली थी कि भिक्षावृत्ति पर गुजारा करने वाली एक महिला है जो मृत अवस्था में दर्शित हो रही हैं। दशरथ नगर क्षेत्र में रेलवे ट्रैक से लगा हुआ जो खाली प्लॉट है कोमल बाफना का उसके ऊपर तो वहाँ जाकर देखा गया है। उस महिला के आसपास ऐसी परिस्थितियाँ मिली हैं जिसमें रक्त बहा हुआ मिला है। एफएसएल अधिकारी मौके पर आए हैं, डॉग स्क्वाड आया है, फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट्स आए हैं और सभी वरिष्ठ अधिकारियों द्वारा, एसपी साहब द्वारा, एडिशनल एसपी साहब द्वारा और सीएसपी साहब द्वारा मौके का मुआयना किया गया है। अभी उसमें हम पहचान स्थापित करने की कोशिश कर रहे हैं और आगे जो भी तथ्य प्राप्त होते हैं उनके अनुसार कार्रवाई करेंगे।
अभी तक क्या लग रहा है सर?
अभी तक कुछ भी कह पाना स्पष्ट इसलिए नहीं है कि महिला जिस अवस्था में मिली है उससे तमाम तरह के संदेह तो प्रकट होते हैं, लेकिन अभी चूँकि जांच जारी है, अभी मर्ग कायम करके प्राथमिक रूप से उनका पीएम कराया जाना है और उसके बाद आसपास लगातार पूछताछ कर रहे हैं। उस तरफ जो रहने वाले लोग हैं, जो संदिग्ध हैं, जिनका आवागमन हुआ है और जो वहाँ पर पूर्व से रह रहे थे वर्तमान में नहीं है, ऐसे लोगों की पतारसी की जा रही है। उनके दस्तयाब होने के बाद ही कोई पुख्ता तौर पर कहा जा सकेगा और कार्रवाई की जाएगी।
शरीर पर चोट के निशान भी सर हत्या की आशंका लग।
हाँ, सर पर उनकी चोट के निशान हैं।